Yes, hello everyone. Uh, welcome to Engineers Career Point platform. My name is Gurvinder. So there is a good news, especially for the students of Haryana या जो हरियाणा की नियर बाई स्टेट्स हैं लाइक पंजाब, हिमाचल, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, सारे के सारे स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं हरियाणा में जब कोई वैकेंसी आती है उसमें अप्लाई करने के लिए। क्योंकि आपको पता है कि जब भी किसी अदर स्टूडेंट को एलिजिबल किया जाता है किसी भी स्टेट के लिए, अदर स्टेट के एलिजिबल किया जाता है तो वो जनरल कैटेगरी में काउंट होता है, राइट। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें क्या होता है कि आपको हिंदी होनी चाहिए, that is only criteria जो नॉर्मली हर स्टेट का स्टूडेंट पढ़ता है हिंदी को। तो लेकिन पॉइंट ये आ जाता है यहाँ पे कि साउथ इंडियन ऑब्वियसली हरियाणा में आके जॉब नहीं करना चाहेगा, लेकिन पंजाब का स्टूडेंट, जैसे हरियाणा का स्टूडेंट पंजाब में आता है जॉब करने के लिए, हिमाचल जाता है, हिमाचल का इधर आता है, यूपी का हरियाणा में जाता है। जैसे भी हरियाणा के अंदर लेक्चरर की बहुत सारी रिक्रूटमेंट हुई है, बहुत सारा ज्वाइनिंग हुआ है, जिसमें जो मेरे नोन में है, जो मेरी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से मोर देन फिफ्टी परसेंट जो है वो अदर स्टेट से हैं, यूपी से हैं, बिहार से हैं, हिमाचल से हैं, पंजाब से हैं, काफी स्टूडेंट हैं। तो अब ऐसी एक वैकेंसी हरियाणा के अंदर आउट हुई है, एक सौ बीस वैकेंसीज है Assistant Engineer के लिए। यस, एक सौ बीस वैकेंसीज हैं Assistant Engineer के लिए, जिसमें Civil, मैकेनिकल और Electrical सभी ब्रांचेज के लिए है। सो, कुछ भी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि Engineers Career Point powered by YourPedia, YourPedia is India's biggest platform, authentic platform जो वेरियस एग्जाम्स का प्रिपरेशन करवाता है, स्पेशली पंजाब के स्टूडेंट को, हिमाचल को, जम्मू कश्मीर को। नाउ हरियाणा के लिए भी लास्ट टाइम अभी जो एग्जाम होके था उसके लिए भी हमने करवाया था, लेक्चरर के लिए भी हमने करवाया था। लेक्चरर में हम आई थिंक हमारा कुछ सिक्सटीन सेवनटीन सिलेक्शन हुआ था। हरियाणा का भी एग्जाम हुआ है, उसका इंटरव्यूज के लिए शॉर्ट लिस्टिंग आना है, तो उसमें भी हमारा उम्मीद है कि काफी बच्चों का हमारा फाइनल सिलेक्शन होगा। तो उसी चीज के कंटेक्स्ट में मैं आपको एक चीज अनाउंस करने जा रहा हूं before I read this notification कि हरियाणा में मतलब जो इस वैकेंसी के लिए स्पेशली ऑल ब्रांचेस के लिए Engineers Career Point is starting the module, YourPedia starting the module. Team वही सेम रहने वाली है, Vikram sir, Jatin sir, Manish sir, Ravi sir, Kailash sir, Chandra sir, वही सेम टीम है जो योरपीडिया की इंजीनियर्स करियर पॉइंट की कोर टीम है, जो बाकी स्टेट्स के लिए प्रिपरेशन करवा रही है, उन्होंने ही हरियाणा स्टेट के लिए भी प्रिपरेशन करवाया है, जिन्होंने पहले भी उस स्टेट के लिए प्रिपरेशन करवाया था, राइट। थोड़ा सा नोटिफिकेशन पढ़ते हैं, फिर मैं आपको इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसका एग्जाम स्ट्रक्चर क्या रहता है, क्या इसका क्राइटेरिया रहता है सिलेक्शन का, जो कि जानना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंट होता है ये बाकी स्टेट से, राइट। अब ये जो नोटिफिकेशन है इसमें जो निकला है ये irrigation and water resources department के लिए। एक चीज मैं और बता दूं कि अभी इसके बाद पंचायती राज का, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट का, बहुत डिपार्टमेंट्स का नोटिफिकेशन आना है। जो प्रिपरेशन करने का तरीका है वो कॉमन रहेगा, तो आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड होंगे इसकी एग्जाम की प्रिपरेशन करने को लेके, वो हमारा डिस्क्रिप्शन में google form है उसको फिल कर सकते हैं, या डायरेक्टली आप मेरे को कॉल कर सकते हैं कोई भी किसी तरीके के डाउट से रिलेटेड, और मेरे से डिस्कशन कर सकते हैं। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में फिल करेंगे तो एग्जीक्यूटिव आपको कॉल कर लेंगे और वो आपसे आपसे सारा मॉड्यूल के बारे में डिस्कस कर लेंगे। और most probably in next four to five days we are starting the live classes for this thing, right. तो जो भी आप लोगों में से इंटरेस्टेड हो वो इस फॉर्म google form को फिल कर सकता है डिस्क्रिप्शन में, सो दैट एग्जीक्यूटिव आपके पास गेट बैक करके आपके साथ डिस्कशन कर सके, जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर कर सके।
before you start this preparation for this module, right. अब इसमें 104 वैकेंसी जो है वो Civil ब्रांच के लिए है, 9 वैकेंसीज मैकेनिकल के लिए, Assistant Engineer के लिए मैकेनिकल में 9 वैकेंसीज एक बहुत बड़ा नंबर है, राइट। Assistant Engineer Electrical में आपके लिए 7 वैकेंसीज है। अभी इसका नोटिफिकेशन जो है कल, इसका सॉरी ऑनलाइन एप्लीकेशन कल इसका स्टार्ट होगा। लास्ट डेट है इसकी 21 दिसंबर और फीस डिपॉजिट करने की भी जो फीस है वो भी सेम ही है इक्कीस ऑफ ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को, राइट। अब इसमें मैं आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें ही हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, ज़्यादा मैं आपको डिटेल में हम लोग नहीं जाएंगे क्योंकि इसका जो प्रोसीजर है मेन इसमें जानना जरूरी है इसका प्रोसीजर, राइट। तो ये इसमें कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है कि किसकी कितनी वैकेंसीज हैं, कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। अब मैं डायरेक्टली आता हूँ क्योंकि इसके बाद जो चीज़ें हैं वो सिटीजन कौन कौन अलाउड है, एज लिमिट किस तारीख तक कितना होना चाहिए यहाँ पे इसने क्लियरली मेंशन किया हुआ है। फिर रिलैक्सेशन है, आप लोगों को कैटेगरी वाइज इसमें रिलैक्सेशन भी रहता है एज को लेके। अब जो मेन पॉइंट है जो डिस्कशन का है वो इसका एग्जाम पैटर्न और सिलेक्शन क्राइटेरिया। देखिए तीन स्टेजेस होती हैं जो इसके सिलेक्शन के लिए होता है, मेरे को कॉपी पिक कर लूँ। इसमें तीन स्टेजेस में एग्जाम होता है। अब पहला होता है प्रीलिम्स। प्रीलिम्स के अंदर आपके होते हैं 100 क्वेश्चंस आपके होते हैं, जिसमें से 80 क्वेश्चंस होते हैं टेक्निकल और 20 क्वेश्चंस होते हैं नॉन टेक्निकल। और ये जो हरियाणा के अंदर जो एग्जाम होता है Assistant Engineer का, आप प्रीलिम का लगा लो, चाहे मेंस का लगा लो, चाहे इंटरव्यू लगा लीजिए, एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछता है, ये अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछता है, तो प्रिपरेशन हमें बहुत अच्छे तरीके से इसके लिए करनी पड़ेगी, राइट। तो 80 क्वेश्चंस इसमें टेक्निकल आएगा, 20 क्वेश्चंस नॉन टेक्निकल आएगा, 20 क्वेश्चंस में आपको हरियाणा जीके वो पूछेगा, क्वांट रीजनिंग पूछेगा, कुछ क्वेश्चन इसमें हिंदी के भी रहते हैं, राइट। तो ये पार्ट रहा आपका प्रीलिम्स। और प्रीलिम में जितना बच्चा लिखेगा मेंस के लिए उसका 4 टाइम्स ये नॉर्मली बुलाते हैं मेंस के लिए। मेंस जो पेपर होता है वो डिस्क्रिप्टिव होता है, यस, मेंस का जो पेपर होता है डिस्क्रिप्टिव होता है और फाइनल सिलेक्शन के अंदर प्रीलिम्स का कोई मार्क्स ऐड नहीं होगा। प्रीलिम्स जो है अकेला एक आपका क्वालिफाइंग राउंड है, राइट, इसके मार्क्स ऐड नहीं होंगे फाइनल सिलेक्शन में। मेंस का जो एग्जाम है, mains is totally subjective paper, descriptive paper होगा जिसमें क्वेश्चन होता है और उसका आपको एक्सप्लेनेशन लिखना पड़ता है, चाहे वो न्यूमेरिकल है, चाहे वो डेरिवेशन है, चाहे वो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। अच्छे लेवल ऑफ क्वेश्चंस हैं। अभी हम उसका एक सीरीज भी स्टार्ट कर देंगे जिसमें प्रीवियस ईयर पेपर के सॉल्यूशंस हम डालना स्टार्ट कर देंगे और आपको गाइड करना स्टार्ट कर देंगे कि इसको आपको कैसे प्रोसीड करना है। नाउ द थर्ड स्टेज जिसमें इंटरव्यू है। इंटरव्यू के लिए uh, जो नंबर ऑफ वैकेंसीज का 2 टाइम्स बुलाएंगे, राइट। मेंस के लिए कितने बुलाया, नंबर ऑफ वैकेंसीज का 4 टाइम्स, जैसे 120 है तो नंबर ऑफ, uh, जिसमें मेंस के लिए जाएंगे वो 480 स्टूडेंट्स जाएंगे और 2 टाइम्स जाएंगे इंटरव्यू के लिए जो कि वन हंड्रेड, टू हंड्रेड एंड फोर्टी स्टूडेंट्स होंगे, राइट। 2 टाइम्स बुलाएंगे अपने इंटरव्यू के लिए। अब इसमें वेटेज क्या रहता है, हंड्रेड मार्क्स का वो होता है, 100 मार्क्स मतलब टोटल जो फाइनल सिलेक्शन है मार्क्स है वो 100 मार्क्स है, जिसमें जो 87.5% जो वेटेज है वो रहता है आपके मेंस में जितने मार्क्स आप आएंगे, और 12.5% का जो वेटेज है वो आपका रहता है इंटरव्यू का। मार्क्स कितने भी हो तो उसके बेस पे, लेकिन उसका जो परसेंटेज ऑफ जो है डिवीजन रिटन एग्जाम का और इंटरव्यू का इसमें रहता है। दूसरा चीज मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूँ कि काफी कोई भी एग्जाम आप लिखते हैं जिसमें स्पेशली इंटरव्यू होता है, तो इंटरव्यू के अंदर एक मिनिमम क्वालिटी का कट ऑफ होता है। तो क्योंकि ये पर्सनैलिटी इंटरव्यूज होते हैं, अगर आपका पर्सनैलिटी उसको नहीं लिखे अच्छा लगेगा तो वो एक मिनिमम मार्क्स देके आपको रिजेक्ट कर देंगे, राइट। तो ये चीज होती है और ये हमने प्रूव भी किया है चीजें। मिनिमम मार्क्स लाने वाला रिटर्न में सिलेक्शन ले जाता है, मैक्सिमम मार्क्स लेके आने वाला रिजेक्शन भी हो जाता है। ये हिंदुस्तान एरोनॉटिकल के अंदर हमने ये चीज़ आपको दिखाई भी है, आईओसीएल में दिखाया है, एचपीसीएल में दिखाया है, हर ऑलमोस्ट हर स्टेट में ये चीज़ एप्लीकेबल होती है। तो अब ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आप लोगों को सभी को ऑल द बेस्ट बोल रहा हूँ प्रिपरेशन के लिए। जो भी आप लोगों में से इंटरेस्टेड हैं इस एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए YourPedia के साथ, इंजीनियर Career Point की टीम के साथ, तीनों ब्रांचेस के लिए Mechanical, Civil एंड Electrical, तीनों के लिए जो भी एलिजिबल हैं, जो भी नॉट द एलिजिबल, जो भी इंटरेस्टेड है इसकी प्रिपरेशन करने के लिए किसी भी स्टेट से, राजस्थान, हिमाचल, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, जो भी इंटरेस्टेड है इसकी प्रिपरेशन करने के लिए आप लोग हमारा google form फिल कर सकते हैं और इसकी प्रिपरेशन हमारे साथ स्टार्ट कर सकते हैं। Right everyone, thank you and all the best.